नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि जिन्होंने मैट्रिक या फिर इंटरमीडिएट 2024 में पास किया हुआ है, उनको जो है प्रोत्साहन राशि देने के लिए जो ऑनलाइन आवेदन है उसको भरे गए हैं। आप में से काफ़ी सारे जो छात्र छात्राएँ हैं जिन्होंने फॉर्म को फिलअप किया हुआ है। तो अभी जो है बिहार सरकार के द्वारा एक अपडेट निकल के आया हुआ है, जिसमें जितने भी लोगों का एप्लीकेशन जो अप्रूव किया गया है उनको जो है जल्द यहाँ पे पैसा मिलने जा रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव हुआ है कि नहीं हुआ है और कितने लोगों का जो फॉर्म है अप्रूव हुआ है और कब आपको पैसे मिलने की संभावना है। सभी जानकारी जो इस वीडियो में हमने कवर करने की कोशिश किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। देखिए, मेरे पास जो एक पेपर का कटिंग है जिसमें बताया गया है कि इंटर के सत्ताईस हज़ार और मैट्रिक के सत्रह हज़ार छात्रों को मिलेगी छात्रवृत्ति। यानी कि आप यहाँ पे देखेंगे तो इंटर के लगभग सत्ताईस हज़ार जो लड़कियाँ हैं ना, जिन्होंने फॉर्म को फिलअप किया हुआ है, जिनको पच्चीस हज़ार रुपये जो है प्रोत्साहन राशि मिलता है, उनका जो फॉर्म है यहाँ पे अप्रूव हो गया है, उनको यहाँ पे पैसे मिलेंगे। और सत्रह हज़ार जो छात्र हैं, छात्राएँ हैं, जो कि इंटर में सॉरी मैट्रिक में पास करने के बाद उनको जो भी प्रोत्साहन राशि मिलता है उनके लिए फॉर्म को फिलअप किए हुए हैं, तो उनको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। अब इसमें देखेंगे तो बताया गया है कि बिहार बोर्ड से वर्ष 2024 में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में पास होने वाले छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति दी जाएगी। मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत वर्ष 2024 के लिए कुल तेईस हज़ार तीन सौ जो छियालीस विद्यार्थी हैं जिनका शिक्षा विभाग के मेधा सॉफ्ट पोर्टल पे आवेदन किया गया है। इसमें से सत्रह हज़ार देख सकते हैं कि चार सौ जो पैंसठ विद्यार्थी हैं उनका आवेदन जो है स्वीकृत कर लिया गया है, ठीक है। कैसे चेक करना है कि आपका एप्लीकेशन जो है स्वीकृत हुआ है कि नहीं हुआ है, उसके रिगार्डिंग भी हम जानकारी देंगे। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्होंने बताया हुआ है कि मुख्यमंत्री बालिका प्लस टू प्रोत्साहन योजना के तहत सत्ताईस हज़ार तीन सौ सतहत्तर छात्राओं का आवेदन स्वीकृत किया गया है। मैट्रिक में प्रथम श्रेणी प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को दस हज़ार और इंटर में जो भी छात्राएं किसी भी श्रेणी से पास करती है तो उनको पच्चीस हज़ार रुपये की सहायता राशि यहाँ पे दी जाती है। तो अभी जो है जिनका फॉर्म अप्रूव हो गया है उनको जो है विभाग के द्वारा जैसे ही फंड आएगा तो उनको पैसे मिलेंगे। आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि पैसे कब तक आ सकते हैं, तो देखिए अभी जो है फंड नहीं मिला हुआ है, जिनका भी एप्लीकेशन स्वीकृत कर लिया गया है, जैसे ही फंड मिलेगा तो उनको जो है पैसा यहाँ पे सेंड किया जाएगा। यानी कि शिक्षा विभाग के द्वारा जो है जैसे ही पैसा रिलीज किया जाएगा उसके बाद उनको पैसे सेंड कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका जो एप्लीकेशन है अप्रूव हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए आपको जो है मेधा सॉफ्ट का ऑफिशियल पोर्टल पर आना होगा। अभी तक आपने फॉर्म को नहीं फिल किया हुआ है तो फिलहाल जो है पंद्रह जून तक ही इसका डेट था, जैसे कि आप देख सकते हैं। हो सकता है कि बढ़ाया जाए, लेकिन हम वीडियो शूट कर रहे हैं उस समय तक अभी डेट नहीं बढ़ा हुआ है, पंद्रह जून तक ही इसका डेट था, ठीक है, दोनों के लिए। तो यहाँ पे देखेंगे, मान लीजिए आप इंटरमीडिएट का चेक करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं, आप मैट्रिक का चेक करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। चलिए हम मैट्रिक आपको चेक करके बताते हैं। तो मैट्रिक वाला पोर्टल आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो रिपोर्ट का बटन मिलेगा, यहाँ पे click here to view application status का जो है आपको बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पे अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आपको यहाँ पे फिलअप करना है और उसके बाद सर्च के बटन पे यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखेंगे आपका जो जानकारी यहाँ पे खुल के आ जाएगा, जिसमें देखेंगे जो भी आपका स्कूल कॉलेज का नेम है आपको देखने को मिलेगा, स्टूडेंट का name, Aadhaar number, mobile number, Aadhaar verification आपका आधार वेरीफाइड हो गया है। बाकी आपने जो भी बेनिफिशियरी स्टेटस यहाँ पे देखेंगे सब यहाँ पे वेरीफाई हो गया है। उसके बाद यहाँ पे आपने फाइनलाइज भी कर लिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपका फाइनलाइजेशन यस होनी चाहिए। और यहाँ पे अगर लिखता है कि आपका एप्लीकेशन मान्य है, भुगतान की प्रक्रिया प्रारंभ होने तक प्रतीक्षा करें, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है अप्रूव कर लिया गया है। लेकिन जिन्होंने फॉर्म को फिलअप किया हुआ है अभी उनका यहाँ पे स्टेटस में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम दिखा रहा है या फिर कंप्लीट नहीं हुआ है या फिर उनका जो फाइनलाइजेशन है वो नहीं हुआ है, तो उनको पैसे अभी नहीं मिलेंगे। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फॉर्म को भरने के बाद सबसे पहले विभाग जो है वेरीफाई करता है, फिर आपको यूजर आईडी पासवर्ड आपका जो भी मोबाइल नंबर है वहाँ पे सेंड करता है, उससे लॉगिन करके आपको जो है फॉर्म को फाइनलाइज करना होता है। उसके बाद ही आपका एप्लीकेशन मान्य होता है, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है अप्रूव हो जाता है। उसके बाद जैसे ही पैसा भेजने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी तो आपको जो है पैसे यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपना जो भी click here to for check your details के बटन पर क्लिक करके अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है आप यहाँ पे डालकर व्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि रेडी फॉर पेमेंट दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि आपका जो पैसा है आपको मिलेगा, आपका एप्लीकेशन जो है अप्रूव हो गया है, ठीक है। किसी प्रकार की कोई भी समस्या है तो आप यहाँ पे परिवाद भी दायर कर सकते हैं। कुछ आपको समस्या लग रहा है लेकिन आपको दिखा रहा है कि रेडी फॉर पेमेंट और यहाँ पे सभी चीज़ आपको सही दिखा रहा है। रिपोर्ट पे जाकर आप यहाँ पे चेक कर रहे हैं, ठीक है। कहीं भी किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। जैसे देख सकते हैं कि जिनका हमने चेक किया हुआ है इनका सारा चीज़ यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, कहीं भी किसी प्रकार की समस्या नहीं है। आधार वेरिफिकेशन भी इनका हो गया है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो इनका एप्लीकेशन जो है मान्य हो गया है। इसका मतलब ये है कि अब इनको जब भी विभाग के पास फंड आएगा तो इनको सबसे पहले पैसे ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। इस तरह से आप इंटरमीडिएट का भी चेक कर सकते हैं। तो मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया, फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।